नमस्ते फ्रेंड्स, आपका स्वागत है। अगर आप गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी में पढ़ते हो तो आपके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के ये क्वेश्चन थे कि उनका सिलेबस रिड्यूस होगा या फिर online exam होंगे। तो इसको लेकर क्या इन्फॉर्मेशन यूनिवर्सिटी की तरफ से आ रही है तो उसके बारे में मैं आपको फुल डिटेल में बताने वाला हूँ। सो वीडियो को लास्ट तक देखना और गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी की हर एक अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देर तो, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के मन में ये सवाल आ रहा है क्योंकि जैसे ही जो पुराने semester गुजरे हैं उनके पेपर ऑनलाइन हुए हैं बहुत सारी यूनिवर्सिटी के, तो इसलिए बच्चों को डाउट है कि इस बार पेपर ऑनलाइन होंगे या फिर ऑफलाइन। तो मैं आपको यहाँ क्लियर कट बता दूँ कि पेपर ऑफलाइन ही होने हैं, क्योंकि फोर्थ वेव तो आ चुके हैं, लेकिन क्योंकि बहुत सारे बच्चों के मन में एक और डाउट आ जाता है कि फोर्थ वेव आ रही है, मुंबई की तरफ फोर्थ वेव आनी शुरू हो गई है, उनके एग्ज़ाम ऑनलाइन हो गए हैं जो मुंबई की सारी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, तो इसलिए बच्चों के मन में डाउट है कि गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम ऑनलाइन होंगे या फिर नहीं। तो मैं आपको क्लियर कट बता दूँ, वो पंजाब है जो अभी तक वो सेफ़ जोन में है, जो पंजाब की जो जो भी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके पेपर है जो वो ऑफलाइन आपके कॉलेजेस आपके सेंटर में ही होंगे। ऑनलाइन की चांस अभी तक ज़ीरो परसेंट हैं, इसलिए आप अपनी तैयारी करें, अपनी तैयारी ऑफलाइन की तरफ बढ़कर ही करने चाहिए आपको, क्योंकि आपको आगे बहुत सारे एग्ज़ाम में बैठना है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि आपको ऑनलाइन पर डिपेंड रहना चाहिए, नहीं, अगर वैसी सिचुएशन बनती है तो वो आप वैसे उसकी तरफ हो जाना, लेकिन अभी मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि आपको अभी ऑफलाइन की क्लासेस लेकर ऑफलाइन एग्ज़ाम की तैयारी करनी चाहिए। और एक बात और, मैं आपको सही इन्फॉर्मेशन ही बताऊँगा, गलत इन्फॉर्मेशन नहीं बताऊंगा, इसलिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस के स्टूडेंट के साथ शेयर कर देना, उनके पास ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन पहुंच जाएगी। और दूसरी बात, सिलेबस रिड्यूस होगा या फिर नहीं, यूनिवर्सिटी है जो जल्दी इसके लिए फैसला लेने जा रही है, क्योंकि जो जो भी पंजाब में तीन यूनिवर्सिटी है उन्होंने सभी स्टूडेंट ने ये प्रोटेस्ट किया है कि सिलेबस को रिड्यूस करना चाहिए, क्योंकि semester बहुत छोटा है, तो एग्ज़ाम भी मई में आने वाले हैं। तो मैं आपको क्लियर कट बता दूं कि रिड्यूस सिलेबस हो सकता है, लेकिन एग्ज़ाम जो ऑफलाइन मोड में ही होंगे अगर फोर्थ वेव नहीं आती है। अगर आती है तो फिर चांस अलग-अलग बन सकते हैं, यूनिवर्सिटी पर डिपेंड करता है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो लाइक शेयर कमेंट करना। धन्यवाद।